नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरियना त्रिवधी अपने इस यूटुब चैनल में पुना आपका एक बार स्वागत करता हूँ आप से अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब आउस्ट करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोडिफिकेशन आपको मिल सकें आज मैं आप लोगों के साथ होमियोपैथिक की औसधियों का एक ऐसा कंबिनेशन बताने जा रहा हूँ जिससे आप तीन दिनों में अपने गुटने के दर्ज से चुटकारा पा सकते हैं मैं आप सभी मित्रों से अनुरोद कर रहा हूँ कि हमारे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें एवाम ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि इस वीडियो का लाग ज्यादा से ज्यादा लोग उठा सकें तो आएए अब हम आपके साथ शेयर करते हैं कि घुटने के दर्द के लिए वो कौन सी मेडिसिन है वो कौन-कौन सी मेडिसिन है जिसे मिला कर अब तीन दिनों में अपने घुटने का दर्द ठिक कर सकते हैं घुटने के दर्द के लिए होमियोपैथिक की दो कम्बिनेशनों को आपको ब्यवहार में लाना है पहला कम्बिनेशन है आर्निका 200, रूटा 200, एवं हाईपैरिकम 200 इन तीनों दवाओ को समान मात्रा में मिला कर एक सीसी में रख लें दूसरा कम्बिनेशन है मेरियरियम 200 एवं सिंफाइटम 200 इन दो ओस्धियों को भी समान मात्रा में मिला के एक अलग सीसी में रख लें और सधी लेने का तरीका है पहला कम्बिनेशन जो है आर्निका 200, रूटा 200, एवं हाईपैरिकम 200 को पहले दिन प्रते एक आधे घंटे में आपको सेवन करना है दो बुन की मात्रा में 10-12 डोज हो जाने के बाद दूसरे कम्बिनेशन को सुरू करना है जो की दो घंटे के अंतराल पे तीन डोज लेना है दूसरे कम्बिनेशन में सेंफाइटम 200 एवं मेजेरियम 200 है दूसरे दिन से दोनो कम्बिनेशनों को सुबह दो पहर एवं रात्री में लेना है तीसरे दिन भी इसी क्रम में आउसदी को लेना है आप देखेंगे आपके गुठने का दर्द 90 प्रतिसत तक समाप्त हो जाएगा परन्तु लाब होने के बावजूर भी लगातार साथ दिनों तक सुबह दो पहर साम आपको आउसदी का सेवन करना है ताकि आपका रोग पुनह वापस ना आए साथ दिनों के पश्चात आउसदी को बंद कर देना है गुठने के दर्द में ये दोनों कंबिनेशन बहुत ही कारगर शिद्ध हुई है मैंने कई रोगियों पर इस कंबिनेशन का ब्यवहार किया है और उन्हें बहुत ज़्यादा लाब मिला है अगर हमारे इस कंबिनेशन से आपको फायदा पहुंचता है तो कॉमेंट बॉक्स में लिख कर अवश्य भेज़ें चलते चलते पुनह आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके कि एवब ज्यादा से ज्यादा मित्रों तक पहुंचाएं ताकि इस वीडियो का लाब ज्यादा से ज्यादा लोग उठा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार